Hey guys, welcome back to newbies channel. तो आज हम ये एक Simple Everyday veg thali बनाने जा रहे हैं, जिसकी रेसिपीज़ बहुत ही सिंपल हैं लेकिन बहुत ही डिलीशियस बनने वाली है। तो इसमें मैंने थ्री रेसिपीज़ इंक्लूड करी हैं और जिसमें सबसे पहले रेसिपी है हमारी भरवा करेले। तो उसके लिए मैंने सात आठ करेले ले लिए, इन्हें अच्छे से मैंने वॉश कर लिया था और अभी हम करेलों की साइड्स को इस तरह से कट करने वाले हैं। तो सारे करेलों को हम इस तरह से अच्छे से सारी साइड्स इनकी कट कर लेंगे और इसके बाद हम इसमें इस तरह से स्प्लिट करेंगे करेले को बीच से, क्योंकि हमें इसके सीड्स को रिमूव करना है। इन सीड्स को भी आप फिलिंग के लिए यूज़ कर सकते हो, बट मैं इनको रिमूव कर रही हूँ और मुझे इसकी फिलिंग नहीं करनी है। तो इन सीड्स को आप चाहो तो स्पून की हेल्प से निकाल लो, मैं यहाँ पे हैंड यूज़ कर रही हूँ और इस तरह मैंने सारे सीड्स रिमूव कर लिए। तो ये मेरे करेले सीड्स के सारे रिमूव हो चुके हैं। यहाँ मैंने लिए दो प्याज, दो गार्लिक, इन्हें मिक्सचर जार में लिया, थोड़ा सा लिया नमक, सौंफ लिए मैंने थोड़ी सी और इसे हम ग्राइंड करने वाले हैं। ये हम करेलों की फिलिंग के लिए तैयार कर रहे हैं। तो यहाँ पे ये हो चुके हैं अच्छे से ग्राइंड। अब हम करेंगे इन्हें फ्राई, जिसके लिए मैंने एक पैन लिया। पैन में मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है, ये थोड़ा सा गर्म हो जाए और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे अनियंस। तो ये मैंने यहाँ पे मसाला इसमें ऐड कर लिया। इसे हम फ्राई करने वाले हैं अच्छे से। हमें काफ़ी अच्छे से इसे फ्राई करना है, ब्राउन करना है, क्योंकि इसकी रॉ स्मेल जो है करेलों की फिलिंग में बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है। तो यहाँ पे हम इनको अच्छे से फ्राई कर लेंगे, थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो इस स्टेज तक हमें इन्हें फ्राई करना है। ये फ्राई हो चुके हैं अच्छे से। अभी हम करेंगे इसे थोड़ा कूल डाउन कर लेंगे और फिर हम इसको फिल करेंगे। तो चलिए अब यहाँ पे हम इन्हें फिल कर रहे हैं। ये मैंने करेले लिए, इस तरह से हम इसे फिल करते जाएंगे। <clears throat> आपकी इच्छा है, आप लोग चाहो तो फिलिंग ज़्यादा रख सकते हो। मैं बहुत ज़्यादा फिलिंग यूज़ नहीं कर रही हूँ, थोड़ा-थोड़ा मैंने करेलों में फिलिंग डाली है। तो इस तरह से मैं सारे करेलों को पूरी तरह से फिल करने वाली हूँ। ये करेले अच्छे से फिल हो चुके हैं, सारे करेले मैंने फिल कर लिए। अब हम इन्हें थोड़ा सा सील पैक करेंगे, पूरी तरह से हमें इन्हें पैक करना है ताकि जब हम इन्हें फ्राई करें तो मसाला इनमें से आउट ना आए, क्योंकि कई बार मसाला इससे बाहर निकल आता है। तो इसके लिए हम इन्हें थ्रेड से इस तरह से राउंड राउंड करते हुए हमें इन्हें सील करना है। थोड़ा सा टाइटली इसे सील करेंगे हम और अच्छे से इन्हें एक बार हम अच्छे से सील कर दें। उसके बाद हम इन्हें फ्राई करने वाले हैं। थ्रेड को इस तरह से आप एक एक जगह पे अटका दें ताकि करेलों से ये थ्रेड ना निकले और जब आप इनको फ्राई करो तो इस तरह से सारे करेलों को आप अच्छे से थ्रेड से सील कर देना। अभी हम करने वाले हैं इन्हें फ्राई, जिसके लिए मैं लूँगी कढ़ाई में ऑयल। तो यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया कढ़ाई में, सारे करेलों को मैंने एक साथ डाल दिया है और अब इन्हें पलट पलट के हम लोग पकाते जाएंगे जब तक ये पक ना जाएं। तो यहाँ पे मेरी है नेक्स्ट रेसिपी जो बन रहे हैं काले चने। उसके लिए मैंने लिया है सरसों का तेल और यहाँ पे इसमें मैं एक चम्मच, छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे घी डाला है। आप लोग चाहो तो एंड में घी डाल सकते हो, मैं यहाँ स्टार्टिंग में ऑयल में ही मैंने घी डाल दिया।
घी हमारा यहाँ पे एक बार मेल्ट हो जाए, इसके बाद हम इसमें खड़े मसाले डालेंगे, जिसके लिए मैंने लिया है थोड़ा सा ज़ीरा, एक छोटा दालचीनी का टुकड़ा है और दो तेज़पत्ता है। ये अच्छे से चटक गए। अभी मैंने इसमें डाला है एक मीडियम साइज़ ऑनियन डाला है, जिसे मैंने इसे फाइनली चॉप कर लिया। तो यहाँ पे अनियन काफ़ी डार्क हो चुका है और अभी मैं इसमें डालने वाली हूँ जिंजर गार्लिक, जिसके लिए मैंने इस तरह से दरदरा लिया है। मैंने इसे फाइन पेस्ट नहीं बनाया। तो इसे अच्छे से हमने फ्राई करा, रॉ स्मेल एक बार चली जाए, फिर हम इसमें ऐड करेंगे अपने टमाटर, जो कि मैंने एक बड़ा टमाटर लिया है और इस तरह से मैंने इसे कद्दूकस कर लिया, छिलका मैंने इसका रिमूव कर लिया था। अभी हम इसे इसमें ऐड करने वाले हैं थोड़े से स्पाइसेस, जिसके लिए सबसे पहले मैंने लिया है यहाँ पर सॉल्ट। ये हम सॉल्ट कम ले रहे हैं क्योंकि हमने बॉयल के टाइम भी डाला है। थोड़ी सी हल्दी डाली, थोड़ी सी कश्मीरी रेड चिली, ये धनिया पाउडर डाला है और इन्हें अच्छे से मिक्स दे देते हैं। मसाले हमारे जल ना जाएँ, इसके लिए थोड़ा सा मैंने चना का पानी लिया है और अभी हम इसको पका लेंगे, अच्छे से भुनेंगे मसालों को। सारे मसाले हमारे अच्छे से भुन गए हैं और इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हमारे चने। तो थोड़े से चनों को मैंने पीस लिया और थोड़े से मैंने यूँ ही रहने दिए हैं। तो अभी थोड़ा सा फाइनल टच रहा है, जिसके लिए सबसे पहले डाला मैंने अमचूर पाउडर, थोड़ा थोड़ा डाला है, थोड़ी कसूरी मेथी यूज़ करी। उसके बाद मैंने डाला बड़ा चम्मच भर के चना मसाला और थोड़ा सा गरम मसाला। इसे अच्छे से मिक्स करें और अब हम इसको एक बॉयल देंगे और बाद में हमारा इसे थोड़ा सा धनिया से गार्निश करेंगे और यहाँ पे चने हमारे तैयार हैं। तो लास्ट रेसिपी हमारे यहाँ पे फ्राइड राइस, जिसके लिए मैंने ये राइस लिए और 90 परसेंट ये हमारे कुक हो चुके हैं। अब हम इन्हें फ्राई करने वाले हैं, जिसके लिए मैंने एक पैन लिया। पैन में लिया मैंने ऑयल, ये रिफाइंड ऑयल मैंने यहाँ पे लिया है। सबसे पहले मैं इसमें डालने वाली हूँ ये गार्लिक, दो तीन कलियाँ मैंने गार्लिक के लिए इस, इस तरह से हमने इसको चॉप कर लिया और इसके बाद ये थोड़े से फ्राई हुए, सौटे करा हमने। इसके बाद हम इसमें डालेंगे हमारे बीन्स। बीन्स मैंने यहाँ पे यूज़ करी हैं। इसके बाद डाली है मैंने यहाँ पे शिमला मिर्च। आप चाहो तो गाजर भी यूज़ कर सकते हो क्योंकि वो कलर के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, काफ़ी कलरफुल बनेंगे। मेरे पास नहीं थी तो मैंने सिर्फ और सिर्फ बीन्स और यहाँ पे शिमला मिर्च यूज़ करी। इसके बाद थोड़ा सा इसमें मैंने ब्लैक पेपर डाला है और थोड़ा सा नमक डाला है मैंने यहाँ पे, बहुत थोड़ा सा नमक डाला है। ये डाला है मैंने यहाँ पे green chilli sauce, red chilli sauce भी आप लोग डाल सकते हो। थोड़ा सा सोया सॉस डाला मैंने इसमें। बस अब हम इन्हें अच्छे से सौटे करेंगे थोड़ी देर के लिए और फिर हम डाल देंगे इसमें हमारे चावल। तो ये राइस हमने अपने डाल दिए, इन्हें एक मिक्स देंगे। तो ये बहुत ही normal everyday rice fried rice हैं जो कि अच्छे लगते हैं, काफ़ी अच्छे लगते हैं। जब भी आप किसी दाल के साथ खाओ तो बहुत अच्छे लगते हैं। तो हमारी रेसिपीज़ तैयार हैं। ये मेरी simple everyday veg thali बन के तैयार है, जिसमें फ्राइड राइस हैं, भरवा करेले हैं, लच्छा प्याज है, चना है और यहाँ पे ब्रेड का डेज़र्ट बनाया मैंने, जिसकी रेसिपी मैं पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ।
और ये काफ़ी डिलीशियस thali बनी थी। तो आप लोग ज़रूर इस veg thali को ट्राई करना, क्योंकि आप लोग चाहो इसे लंच में बनाओ, चाहे तो आप इसमें इसको आप डिनर में बनाओ, बट ये बहुत ही डिलीशियस बनने वाली है। तो आप लोग ज़रूर ट्राई करें एंड प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तब तक के लिए take care, bye bye guys.